बॉल्चम तो दा इंटरेश्ट, इन इस वीडियो वी विल लर्न हाउ तु सौल डिस कॉश्चन को से देखिए बच्चों आप ध्यान से इस कॉश्चन को हमसे कॉश्चन क्या पूशे टेक्सों क्या होता है यार देखिए टेक्सोन जो है बेटा टेक्सोन एक केटेगरी को रिप्रेजेंट करता है किसको रिप्रेजेंट करता है केटेगरी अच्छा ये केटेगरी किसमें होती है केटेगरी ये जो होती है ये होती है आपकी कोई भी हो सकती है किंडम की केटेगरी हो सकती है phylum की हो सकती है class की हो सकती है order की हो सकती है family की हो सकती है genus की हो सकती है या फिर species की हो सकती है किसी की भी यह category हो सकती है अगर इसमें से किसी की भी category है तो यह क्या represent कर रही है यह अपने related individuals को represent कर रही है ऐसी category अगर वो species की है तो यह क्या रही है इसा फैमिली को रिपेजेंट कर रही है तो किया हुआ इसी फैमिली के ग्रूप जो कि क्या हो उनके इभिशल आपस में बहुत मिल खार है उनको रिपेजेंट कर रही है ठीक है, तो अपन ये कह सकते हैं, तो क्या हो रहा है इसमें, इसमें ये हो रहा है, कि ये जो है, या तो किसी close related organism को repelent कर रहे, या फिर उससे related group को repelent कर रहे, तो वो क्या होती है, taxonomic, categories, या उससे अपन क्या कहते है, taxon, ठीक है, तोसके answer क्या होगा, option D. Thank you for watching this video and keep visiting our platform entrance-online for more such interesting videos.